हेलो Dosto aaj ke es video में हम लोग सीखने वाले हैं कि Gunankhand को कैसे निकाला जाता है। देखिए Gunankhand को निकालना बिल्कुल आसान होता है। आपको देखिए यहाँ पर जो एक्स स्क्वायर का गुणांक है, इसके गुणांक से आपको अंतिम वाले संख्या में गुना करना है। देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पर कुछ भी नहीं है। देखिए जब कुछ भी नहीं होता है तो यहाँ पर एक छिपा हुआ रहता है। आपको एक से अंतिम वाले संख्या यानी पंद्रह में गुना करना है। एक से गुना पंद्रह में करें तो यह हो जाएगा पंद्रह। अब आपको देखिए आठ एक्स को दो संख्या में तोड़ना है और तोड़ना कुछ इस तरह से है कि जोड़ने या फिर घटाने के बाद आठ एक्स आना चाहिए और गुना करने के बाद पंद्रह के बराबर आना चाहिए। तो देखिए अब आपको क्या करना है, पंद्रह का अभाज्य गुणनखंड को करना है, यानी इसमें देखिए लग जाएगा तीन से पाँच बार में, यानी देखिए संख्या जो है वह आ गया तीन और पाँच के रूप में। देखिए अगर आप तीन को और पाँच को जोड़ देते हैं तो वह आठ एक्स के बराबर आ जाएगा। तो देखिए अब आपको यहाँ पर लिखना है सबसे पहले एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स के बदले आपको लिखना है three x plus five x और प्लस में देखिए यहाँ पर है पंद्रह। अब आपको देखिए इस तरह से लिखने के बाद दो दो राशियों का इस तरह से जोड़ा को बना लेना है। जोड़ा बनाने के बाद आपको देखिए दोनों जगह से कॉमन राशि को निकालना है। देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर है और यहाँ पर देखिए थ्री एक्स, यानी देखिए यहाँ से कॉमन निकल जाएगा एक्स। देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर था तो यहाँ पर बचेगा एक्स। अब देखिए यहाँ पर है थ्री एक्स, तो यहाँ से एक्स निकल गया तो यहाँ पर बचेगा तीन। अब देखिए आपको यहाँ पर लिखना है प्लस को और यहाँ से भी आपको कॉमन राशि को निकालना है। देखिए यहाँ पर फाइव एक्स है और यहाँ पर देखिए पंद्रह, यानी देखिए यहाँ पर पाँच से भाग लग जाएगा और यहाँ पर भी पाँच से भाग लग जाएगा, यानी यहाँ से कॉमन क्या निकल जाएगा, वह निकल जाएगा पाँच। देखिए यहाँ से पाँच निकल गया तो यहाँ पर बचेगा एक्स और यहाँ पर देखिए प्लस में यहाँ पर है पंद्रह। देखिए जो संख्या कॉमन निकलता है इससे आपको यह संख्या में भाग लगाना है, यानी पाँच से पंद्रह में भाग लगाएं तो यह लग जाएगा तीन बार में। देखिए अगर ब्रैकेट में एक ही तरह का राशि आता है तो आपको समझना है कि यह जो गुणनखंड है यह सही बन रहा है। अब देखिए यहाँ पर बाहर में जो भी कॉमन निकला हुआ है इसका आपको एक ब्रैकेट को बनाना है, यानी यहाँ पर देखिए एक्स है और यहाँ पर देखिए प्लस में पाँच, तो इसको हम लोग एक ब्रैकेट के अंदर लिख लेंगे। और यहाँ पर देखिए जो दोनों जगह पर सेम है इसको लिखेंगे एक ब्रैकेट के अंदर, यानी एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स प्लस पंद्रह का गुणनखंड कितना होगा, वह हो जाएगा एक्स प्लस पाँच इंटू एक्स प्लस तीन। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि गुणनखंड को कैसे निकाला जाता है।